नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप सब? पिछले चैप्टर में हम लोग पढ़ चुके हैं कि किस तरीके से ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे देश में देश में इस्टेब्लिश हुई। एक ट्रेडिंग कंपनी से धीरे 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 उस हमारे देश में एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम और पॉलिटिकल सिस्टम को उसने अपने कब्जे में ले लिया। चलिए नेक्स्ट चैप्टर चैप्टर थ्री में हम लोग देखेंगे कि रूलिंग the Countryside यानी ग्रामीण क्षेत्र पर फिर किस तरीके से उसका अधिकार हुआ। शुरुआती दिनों में हम लोग देखते हैं कि जो बड़े बड़े शहर थे, उस शहर पे पहले उसने अपना एक अधिकार इस्टेब्लिश किया, ट्रेडिंग एक्टिविटी परफॉर्म किया और उसके बाद फिर धीरे धीरे वो गाँव की ओर बढ़ना शुरू हुआ। तो यहाँ एक पिक्चर दिया हुआ है, ये पिक्चर रॉबर्ट क्लाइव का है। रॉबर्ट क्लाइव 1765 में जब मुगल रूलर के द्वारा दीवानी प्राप्त कर रहा था बंगाल, बिहार और उड़ीसा का। देखिए ये पिक्टोरियल फॉर्म जो है वो हम लोग जानते हैं कि पिक्टोरियल जो पिक्चर था ये उस समय इसलिए बनवाया जाता था बड़े बड़े राजा महाराजाओं के द्वारा कि अपने शान और शौकत को दिखाया जा सके। तो अंग्रेज़ जब आए थे तो अंग्रेज़ों ने भी ये काम को जारी रखा और अंग्रेज़ों ने अपने सुपेरियरिटी को शो करने के लिए पिक्चर का सहारा लिया था। तो पहला पॉइंट जो हम लोग पढ़ेंगे कि the company become the Diwan. Company किस तरीके से जो है भारत में दीवान के पद पे पहुँच गई, यानी कि दीवान का मतलब क्या होता है, तो जो यहाँ रेवेन्यू कलेक्ट करने का काम करते थे उसे दीवान कहा जाता था। तो on 12 August 1765 the Mughal emperor appointed the East India Company as the Diwan of Bengal. 1765 में 12 अगस्त 1765 में मुगल बादशाह के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल का दीवान घोषित किया गया था, अपॉइंट किया गया था। And the actual event most probably took place in Robert Clive tent. ऐसा माना जाता है कि कुछ इंग्लिश मैन के बीच और रॉबर्ट क्लाइव ने अपने टेंट में इस पद को स्वीकार किया था और कुछ इंडियंस भी इसके विटनेस बने थे। लेकिन जो अभी आप देखते हैं कि पेंटिंग में, but in the painting above the event in shows as a majestic occasion taking place in a grand setting. लेकिन इस पिक्चर में जो दिखाया जा रहा है, जैसे लग रहा है कि कोई बड़ा सा एक सेटिंग किया गया था और उसमें दीवानी पद को उसको दिया गया था। तो ये शो करता है कि रॉबर्ट क्लाइव अपने रिकॉर्ड को मेमोरेबल बनाने के लिए, इस इवेंट को मेमोरेबल बनाने के लिए इस तरीके का जो पिक्चर है उसने बनवाया था। यानी कि कहीं ना कहीं भारत के लोग ये तो नहीं समझ रहे थे कि इसका क्या महत्व है, लेकिन इस पेंटिंग को बनाने वाला व्यक्ति ये समझ रहा था कि इसको हमें टेंट में नहीं दिखाना है, बल्कि एक ग्रैंड ओकेजन की तरह दिखाना है, जो आगे आने वाले समय में इसका काफ़ी इंपॉर्टेंस होने वाला है। So the grant of Diwani clearly was one such event in British imagination. यानी ब्रिटिश उसी समय ये समझ रहे थे कि ये दीवानी जो उनको मिल रहा है ये निश्चय ही एक बड़ी घटना है और आगे आने वाले समय में ये एक मील का पत्थर साबित होगा। So as Diwan the company become the financial administrator of the territory under its control. तो जब दीवान बन गया कंपनी तो कंपनी के हाथों में एक मुख्य रूप से जो फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन था, जो कह सकते हैं कि आर्थिक मामलों का मुख्य शासक ये बन गया था। आर्थिक मामले के सारे चीज़ों को अब ये देखना शुरू कर दिया था। Now it had to think of administering the land and organising its revenue resources. अब जो है ज़मीन और रेवेन्यू से रिलेटेड किसी भी तरीके का सिस्टम बनाना अंग्रेजों के हाथ में था। This had to be done in the in a way that could yield enough revenue to meet the growing expenses of the company. अब जैसे जैसे ही इसके हाथ में, कंपनी के हाथ में शासन आया ज़मीन का और फिर रेवेन्यू का, तो उसने अपना एक तरीका ढूंढना शुरू कर दिया कि कैसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने खर्चों को पूरा करने के लिए आमदनी जुटाई जा सके। So a trading company had also to ensure that it could buy the products it's needed and sell what it wanted. तो ये व्यापारिक कंपनी होते हुए भी, व्यापारिक कंपनी होने के नाते तो इसका तो ख्याल इसको रखना ही था कि सामान खरीदना बेचना है, लेकिन साथ ही साथ जब इसको पावर मिलना शुरू हुआ तो इसका भी ये काफ़ी फ़ायदा उठाया कि कैसे आप इस पावर को यूज़ करते हुए अपने आमदनी को ये बढ़ा सके। तो समय के साथ कंपनी को ये समझ में आने लगा कि धीरे-धीरे सावधानी से उसको आगे बढ़ना है। Company also learn that it had to move with some caution. So being an alien power, यानी कि बाहरी ताकत होने के वजह से उन लोगों को भी शांत करना रखना था जो गांव देहात में पहले शासन चला चुके थे और जिनके पास अभी भी काफ़ी ताकत और सम्मान था। तो being an alien power it needed to pacify those who in the past had ruled the countryside. यानी पुराने समय में जो शासन के कर्ता धर्ता थे उनको भी इसको शांत रखना था।
And who is the and enjoy authority and prestige, and who had held local power had to be controlled, but they could not be entirely eliminated. जो पहले ग्रामीण इलाकों में अपना शासन सत्ता संभाल चुके थे, स्थानीय सत्ता में रह चुके थे, उन्हें नियंत्रित करना तो जरूरी था, लेकिन उसे कंप्लीटली खत्म नहीं किया जा सकता था, क्योंकि आज भी लोग उनकी बातों को मानते थे। तो इस काम को कैसे किया जाए, how was this to be done, वही इस चैप्टर में हम लोगों को पढ़ना है। और इसने उसके लिए कैसे कंपनी ने Countryside में रेवेन्यू रिसोर्सेज को ऑर्गेनाइज किया, राइट ऑफ पीपल को रीडिफाइन किया, कौन सा क्रॉप उगाना है नहीं उगाना है, इस पे भी उसने अपना कब्जा जमा लिया। अब देख, अब कंपनी की अगर रेवेन्यू की बात करें तो ये कैसे सेट करता है कंपनी के revenue. The company had become the Diwan, but it still saw itself primarily as a trader. दीवान होने के बावजूद, एडमिनिस्ट्रेटर होने के बावजूद आज भी सबसे पहले ये अपने आप को एक व्यापारी के रूप में देखता था, और इसका बहुत बड़ा कारण था कि उसे ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू कलेक्ट करना था, ज़्यादा से ज़्यादा आमदनी कलेक्ट करना था। It wanted a large revenue income but was unwilling to set up an regular system of assessment and collection. ये बहुत ज़्यादा रेवेन्यू कलेक्ट करना चाहता था, लेकिन एक रेगुलर सिस्टम या असेसमेंट या फिर कह सकते हैं कि कलेक्शन का एक रेगुलर सिस्टम बनाना नहीं चाहता था। आ, ये भारी भरकम लगाम वसूलना चाहता था, लेकिन कोई नियमित व्यवस्था करने से डर रहा था। The effort was to increase the revenue as much as it could and buy fine cotton and silk cloth as cheaply as possible. उसकी हमेशा यही कोशिश रहती थी कि ज़्यादा से ज़्यादा राजस्व हासिल किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा राजस्व कलेक्ट किया जाए और कम से कम कीमत पे बढ़िया सूती और रेशमी कपड़ा जो है वो खरीदा जाए। Within five year the value of goods caught by the company in Bengal doubled. और यही प्रयास में पाँच साल के अंदर जो कंपनी का रेवेन्यू था बंगाल से उसकी डबल हो गई। Before 1865 the company had purchase goods in India by importing gold and silver from Britain. Now the revenue collected in Bengal could finance the purchase of good for export. अब क्या, पहले क्या होता था कि जब इनको इन सारी चीज़ों को खरीदना रहता था, उसको खरीदने के लिए 1865 से पहले ब्रिटेन से ये लोग सोना और चांदी लेकर आते थे कि हमें सामान खरीदना है। अब बंगाल में चूंकि इनको दीवानी मिल गई थी तो बंगाल में ये क्या कर रहे थे, इनसे जो रेवेन्यू इकट्ठा हो रहा था उसी से ये सामान को खरीद ले रहे थे और उससे सामान खरीद के वो उसको अपना इंग्लैंड भेज दे रहे थे।
Soon it was clear that the Bengal economy was facing a deep crisis. अब जल ये धीरे धीरे देखने को मिला कि जल्द ही बंगाल में एक फाइनेंशियल क्राइसिंग क्राइसिस आ गया, इकोनॉमिक क्राइसिस आ गया। Artisans were deserting village since they were being forced to sell their goods to the company. अब ये जो आर्टिजन्स थे, ये जो कारीगर जो थे, वो गांव छोड़कर जा रहे थे क्योंकि उनको जो अपना सामान था वो जबरन कंपनी के हाथों ही बेचना पड़ता था, जिससे उसको काफ़ी कम कीमत मिलती थी। And peasants were unable to pay the dues that they were being demanded from them. किसान भी अपना लगान नहीं चुका पा रहे थे जितना उनसे वसूला जा रहा था। Artisanals production was in decline. धीरे धीरे जो थे उत्पादन गिर रहा था, खेती चौपट हो रही थी। And agriculture cultivation show sign of collapse. Then in 1770, 1770 में a terrible famine killed 10 million people in Bengal. और उसमें फिर 1770 में जो ये फेमाइन आया वो बंगाल के स्थिति को काफ़ी दयनीय कर दिया, यानी कि about one third of the population was wiped out. लगभग एक तिहाई जो जनसंख्या थी बंगाल की, जो आबादी थी, वो खत्म हो गया। ये देखिए एक पिक्चर यहाँ पे शो किया गया है। इस पिक्चर में क्या है कि वीकली मार्केट जो है मुर्शिदाबाद जो बंगाल में लगता है उसको यहाँ पे दिखाया गया। Peasants and artisans from rural areas regularly come to these weekly markets, आज इसको हाट भी कहते हैं, to sell their goods and buy what they needed. They mark these market were badly affected during time of this economic crisis. इस इकोनॉमिक क्राइसिस के दौरान ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टेड हुआ। तो अब आगे हम लोग देखेंगे कि फिर इसके लिए अंग्रेज क्या करते हैं, इसमें कमी लाने के लिए या लोगों के सुधार के लिए अंग्रेज क्या करते हैं।